स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel advocate deep legal hub में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मानहानिकारक कथन के बारे में। आज का ये वीडियो हमारा defamation स्टेटमेंट से संबंधित होगा, जिसमें आपको defamation से संबंधित सारी जानकारियाँ दी जाएंगी। कौन से स्टेटमेंट defamation के माने जाएंगे, कब आप केस करवा सकते हैं किसी के खिलाफ, किस तरह से करवा सकते हैं, फीस क्या होगी, इससे संबंधित सारी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में दी जाएगी। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान से यही प्रार्थना है कि आप लोग जिनका जिनके भी खिलाफ झूठे केसेस चल रहे हैं उनको इस साल ऐसे केसेस से मुक्ति मिल जाए, वो ऐसे केसेस से बरी हो जाएं और आप सबके जीवन में सुख और समृद्धि बनी रहे। आज का ये वीडियो हमारा मानहानिकारक कथन से संबंधित है। आप जब भी किसी भी टॉपिक के बारे में जानकारी लेने के लिए वीडियो को देखा करिए तो उसके बारे में पूरी जानकारी लेने का प्रयास किया करिए। पूरे वीडियो को देखा करिए, बिना स्किप किए हुए देखा करिए। वो चाहे आप मेरे चैनल पर देखते हैं या आप किसी और के चैनल पर देखते हैं, लेकिन आप जब भी किसी भी टॉपिक को समझने का प्रयास करिए तो उसे पूरी तरह से समझिए। इससे आपके लिए ही आसानी होगी और आप अगर किसी टॉपिक को समझ करके जब आप किसी दूसरे के सामने अपनी बात को रखेंगे तो उसे बहुत अच्छे तरीके से और मजबूती के साथ आप उसे रख सकेंगे। और जब भी आप कुछ लोगों के साथ बैठ करके किसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे तो आपका जो डिस्कशन होगा वो सबसे ज़्यादा पावरफुल हो सकता है ऐसे माम-, ऐसे, अ, केसेस में, जब आप उसके बारे में पूरी जानकारी इकट्ठी करके तब जाते हैं। मानहानिकारक कथन के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं। अगर आपके खिलाफ किसी ने कोई मानहानिकारक कथन किया है, कोई अपमानजान, अपमानजनक कथन किया है, अपमानजनक कथन का मतलब कि किसी ने कोई ऐसी बात की है जिससे कि आपका अपमान होता है, तो ऐसे मामलों में आप उस व्यक्ति के खिलाफ मानहानिकारक मुकदमा करा, मानहानि का मुकदमा करा सकते हैं। और आप जब भी मानहानि का, का मुकदमा कराइए तो पहले इसके लिए जरूरी होगा कि आप उससे संबंधित सारी जानकारियां इकट्ठी कर लीजिए। जब आप किसी के खिलाफ मानहानि का मुकदमा कराते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण ये होता है कि जो मानहानिकारक जो कथन किया गया है वो सत्य, योग्य या अप्रकाशित हो, नहीं होना चाहिए। मतलब कि ऐसा कथन हो जो कि असत्य हो। आपके खिलाफ किसी ने जो बात कही है वो बात असत्य है, उसमें कहीं भी सत्यता वाली कोई बात नहीं आती। कथन ऐसा हो जो अप्रकाशित हो। अगर कोई ऐसा कथन किया जा रहा है, कोई ऐसी बात की जा रही है जो कहीं पर प्रकाशित कर दी गई है, प्रकाशित किए जाने का मतलब केवल न्यूज़पेपर में, मैगजीन में ही प्रकाशित करना नहीं माना जाता। अगर दो लोग कहीं पर बात करते हैं और आपकी बात को कोई तीसरा व्यक्ति सुन लेता है तो इसे भी प्रकाशन भी माना जाता है, इसे भी प्रकाशित हुआ मान लिया जाता है।
और योग्य योग्य का मतलब ये हुआ कि बात जो है वो आपके खिलाफ जो भी कथन किया जा रहा है वो आपसे कहीं भी सत्यता वाला संबंध उसका नहीं होना चाहिए। अगर जो कथन किया गया है वो योग्य होगा, मतलब आपके खिलाफ जो बात की जा रही है वो कहीं ना कहीं सत्य है, तो ऐसे मामलों में मानहानि नहीं मानी जाएगी। ऐसे मामलों में आप मानहानि का मुकदमा नहीं करवा सकते हैं। मामले में अपने स्टैंड के बारे में सुनिश्चित कर लेने के बाद और अन्य सभी कानूनी जानकारियाँ इकट्ठी कर लेने के बाद आपको ये सजेस्ट किया जाता है कि आप किसी वकील से अपने मामले से संबंधित बातों को डिस्कस कर लीजिए। जब भी आप किसी इस तरह का बात करना चाहते हैं, वाद दायर करना चाहते हैं किसी के खिलाफ, तो सबसे पहले तो सारी कानूनी प्रक्रिया के बारे में आप समझ लीजिए और दूसरी बात, जब आप अपने मामले को पूरी तरह से समझ लेते हैं तो उसके बाद फिर आप किसी वकील से इस बारे में डिस्कस कर लीजिए और डिस्कस करने के बाद ही आप इस निष्कर्ष पे पहुंचिए कि आपको केस करना है या नहीं करना है। मान अगर आप ये सुनिश्चित कर लेते हैं कि आपको किसी व्यक्ति के खिलाफ मानहानि का मुकदमा करना है, तो ये मुकदमा जो आप करेंगे वो आईपीसी भारतीय दंड संहिता की धारा 500 के अंतर्गत आप करते हैं। आप आपराधिक मानहानि की एक निजी शिकायत दायर करते हैं। ये शिकायत आप कहाँ दायर करेंगे, तो संबंधित मजिस्ट्रेट के न्यायालय में आप ऐसे शिकायत को दायर करेंगे। ऐसे वाद को आप, ऐसे शिकायत को आप संबंधित मजिस्ट्रेट के न्यायालय में दायर करेंगे। अगर आपको हर्जाने की भी मांग करनी है, मतलब कि आपके खिलाफ अगर किसी ने मानहानिकारक कथन किया है और वो सच में मानहानिकारक कथन है, उससे आपका कहीं ना कहीं अपमान होता है, तो सारी बातों को समझ लेने के बाद आपको अगर हर्जाने की भी मांग करनी है तो ऐसी स्थिति में आपको सिविल वाद दायर करना होता है। अगर हर्जाने की मांग करनी है तो आपको सिविल वाद दायर करना होगा। अब हम बात करते हैं कि इसके लिए फीस क्या आपको देनी होगी। तो मानहानि के केसेस में अदालत का जो शुल्क होता है वो भिन्न-भिन्न राज्यों में, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता है। आप जिस भी राज्य से आप संबंधित हैं उस राज्य में आपको पहले फीस के बारे में पता करना होगा कि इसके लिए क्या फीस चार्ज होती है। और हम यहाँ पर केवल फीस की बात कर रहे हैं, मतलब आप जो पता करेंगे आप केवल फीस की बात करेंगे, पता करेंगे, मतलब कि कोर्ट फीस क्या होगी आप केवल ये बात आप पता कर पाएंगे। इसके अलावा जिस वकील के आ, से आपको अपने केस को देना है, जिस वकील के थ्रू आप अपने केस को दायर कर रहे हैं, आप अपने एप्लीकेशन को फाइल कर रहे हैं, उनकी जो फीस होगी वो अलग होगी। कोर्ट की फीस और आपके वकील की फीस दोनों अलग-अलग होती है। इसलिए बहुत बार ऐसा होता है कि हमें ये लगता है कि ऐसे मामलों में तो कोर्ट की फीस बहुत कम है तो हमारे वकील इतना ज़्यादा क्यों चार्ज करते हैं? तो वो इसलिए करते हैं क्योंकि आपके वकील जो आपको सर्विस देते हैं वो उसकी फीस चार्ज करते हैं आपसे। तो कोर्ट फीस प्लस उनकी सर्विस फीस दोनों मिला करके जो भी फीस बनती है वो आपको वहाँ पर देनी होती है, आपको उसका वहाँ पर पेमेंट करना, आपको भुगतान उसका करना होता है। और जब भी आप इस तरह के केसेस करिए तो पहले आप स्थानीय स्तर पर इसकी पूरी जानकारी कर लीजिए और उसके बाद फिर आप संबंधित वकील से परामर्श कर लीजिए, फिर आप ऐसे केसेस को दायर करिए। और आप अपने केस को दायर करने के पहले सबसे पहले तो आप यह हमेशा सुनिश्चित करिए कि क्या सच में वो जो कथन किया गया है वो मानहानिकारक कथन है, उसमें कहीं भी कोई भी सत्यता नहीं होनी चाहिए। अगर वहाँ सत्यता होगी तो ऐसे कथन को मानहानिकारक कथन नहीं माना जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि जब चार सौ अंठानवे ए का मुकदमा आपके ऊपर दायर होता है तो आप अगर आपके ऊपर जो मुकदमा दायर हुआ है वो झूठा मुकदमा है और आप उस केस से खुद को बरी करवा लेते हैं, आप ये साबित करने में आप सक्षम हो जाते हैं कि जो केस किया गया था वो झूठा केस किया गया था, आपको झूठे केस में फंसाया गया था, तो ऐसे केसेस में भी आप खुद को बरी कराने के बाद, आप खुद को सच सही साबित करने के बाद मानहानिकारक का मानहानि का आप मुकदमा कर सकते हैं और आप ऐसे केसेस में हर्जाने की मांग भी कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आज के वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।